C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय तीन, Sankhayon ke sath khelna. पृष्ठ चौवन। तीन दशमलव तीन, अभाज्य और भाज्य संख्याएँ। अब हम किसी संख्या के Gunankhand करने की विधि से परिचित हो चुके हैं। निम्न सारणी में लिखी कुछ संख्याओं के गुणनखंडों की संख्याओं पर ध्यान दीजिए। संख्या, Gunankhand, गुणनखंडों की संख्या। एक, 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 दो, एक, दो, दो, तीन, एक, तीन, दो, चार, एक, दो, चार, तीन, पाँच, एक, पाँच, दो, छः, एक, दो, तीन, छः, चार, सात, एक, सात, दो, आठ, एक, दो, चार, आठ, चार, नौ, एक, तीन, नौ, तीन, दस, एक, दो, पाँच, दस, चार, ग्यारह, एक, ग्यारह, दो, बारह, एक, दो, तीन, चार, छः, बारह, छः। हम देखते हैं कि ए संख्या एक का एक ही Gunankhand स्वयं वही संख्या है। बी कुछ संख्याएँ जैसे दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह इत्यादि ऐसी हैं जिनके ठीक दो Gunankhand यानी एक और स्वयं वह संख्या हैं। ये संख्याएँ अभाज्य संख्याएँ यानी प्राइम नंबर्स हैं। वे संख्याएँ जिनके Gunankhand एक और स्वयं वह संख्या ही होते हैं अभाज्य संख्याएँ कहलाती हैं। इन संख्याओं के अतिरिक्त कुछ अन्य अभाज्य संख्याएँ ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए। ध्यान रखें, एक न तो Abhajya Sankhya है और न ही Bhajya Sankhya. सी कुछ संख्याएँ जैसे चार, छह, आठ, नौ, दस इत्यादि ऐसी हैं जिनके दो से अधिक Gunankhand हैं। ये संख्याएँ भाज्य संख्याएँ यानी कॉम्पोजिट नंबर्स हैं। वे संख्याएँ जिनके दो से अधिक Gunankhand होते हैं भाज्य संख्याएँ कहलाती हैं। पृष्ठ पचपन।
क्या पंद्रह एक Bhajya Sankhya है? अठारह और पच्चीस के बारे में आप क्या सोचते हैं? हम एक सरल विधि से एक से सौ तक के बीच की अभाज्य संख्याएँ बिना उनके Gunankhand किए ज्ञात करते हैं। यह विधि ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में एक यूनानी गणितज्ञ इराटोस्थीन्स ने दी थी। आइए इस विधि को देखें। एक से सौ तक की संख्याओं को नीचे दर्शाए अनुसार लिखिए। यहाँ एक सारणी में एक से सौ तक की संख्याएँ दी गई हैं। चरण एक। एक को काट दीजिए क्योंकि यह एक Abhajya Sankhya नहीं है। चरण दो। दो पर घेरा लगाइए और दो के अतिरिक्त उसके सभी गुणजों जैसे चार, छह, आठ इत्यादि को काट दीजिए। चरण तीन। आप पाएँगे कि अगली बिना कटी संख्या तीन है। तीन पर घेरा लगाइए और तीन के अतिरिक्त उसके सभी गुणजों को काट दीजिए। चरण चार। अगली बिना कटी संख्या पाँच है। पाँच पर घेरा लगाइए और पाँच के अतिरिक्त उसके सभी गुणजों को काट दीजिए। चरण पाँच। इस प्रक्रिया को तब तक जारी रखिए जब तक के उपरोक्त सूची में दी हुई संख्याओं पर या तो घेरा न लग जाए या वे काट न दी जाएँ। घेरा लगी हुई सभी संख्याएँ अभाज्य संख्याएँ हैं। एक के अतिरिक्त सभी काटी गई संख्याएँ भाज्य संख्याएँ हैं। यह विधि इराटोस्थीन्स की छलनी यानी सीव ऑफ़ इराटोस्थीन्स विधि कहलाती है। प्रयास कीजिए। ध्यान दीजिए कि दो गुणा तीन जमा एक बराबर सात एक Abhajya Sankhya है। यहाँ दो के एक Gunaj में एक जोड़कर एक Abhajya Sankhya प्राप्त की गई है। क्या आप इस प्रकार से कुछ और अभाज्य संख्याएँ ज्ञात कर सकते हैं? उदाहरण चार, पंद्रह से छोटी सभी अभाज्य संख्याएँ लिखिए। हल, छलनी विधि से प्राप्त उपरोक्त सारणी को देखकर हम सरलता से वांछित अभाज्य संख्याएँ लिख सकते हैं। ये हैं दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह और तेरह। पृष्ठ छप्पन। सम और Visham संख्याएँ। क्या आप संख्याओं दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह इत्यादि में कोई प्रतिरूप यानी पैटर्न देखते हैं? आप पाएँगे कि इनमें से प्रत्येक दो का एक Gunaj है।
ये संख्याएँ सम संख्याएँ यानी इवन नंबर्स कहलाती हैं। शेष बची सभी प्राकृत संख्याएँ एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह इत्यादि विषम संख्याएँ यानी ऑड नंबर्स कहलाती हैं। आप आसानी से जाँच कर सकते हैं कि एक दो या तीन अंकों वाली संख्या सम संख्या है या नहीं। आप यह कैसे ज्ञात करेंगे कि सात, पाँच, छह, चार, आठ, दो जैसी बड़ी संख्या एक सम संख्या है या नहीं? क्या दो से भाग देकर? क्या यह प्रक्रिया जटिल नहीं होगी? हम कहते हैं कि वह संख्या जिसके इकाई के स्थान पर शून्य, दो, चार, छह या आठ अंक हों, एक सम संख्या होगी। इसलिए संख्याएँ 350, 4862 और 59246 सम संख्याएँ हैं। संख्याएँ चार सौ सत्तावन, दो हज़ार तीन सौ उनसठ और 8231 विषम संख्याएँ हैं। आइए अब कुछ रोचक तथ्यों को ज्ञात करने का प्रयत्न करें। ए, सबसे छोटी सम संख्या कौन सी है? यह दो है। सबसे छोटी Abhajya Sankhya कौन सी है? पुनः यह संख्या दो है। इस प्रकार दो सबसे छोटी Abhajya Sankhya है जो एक सम संख्या भी है। बी, दो के अतिरिक्त अभाज्य संख्याएँ तीन, पाँच, सात, ग्यारह इत्यादि हैं। क्या आप इस सूची में कोई सम संख्या देख रहे हैं? नहीं, सभी संख्याएँ विषम हैं। कुछ और अभाज्य संख्याएँ देखने का प्रयत्न करें। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि दो के अतिरिक्त सभी अभाज्य संख्याएँ विषम हैं। प्रश्नावली तीन दशमलव दो। एक, बताइए कि किन्हीं दो संख्याओं का योग सम होता है या विषम होता है, यदि वे दोनों ए विषम संख्याएँ हों, बी सम संख्याएँ हों। दो, बताइए कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है और कौन सा असत्य। ए, तीन विषम संख्याओं का योग सम होता है। बी, दो विषम संख्याओं और एक सम संख्या का योग सम होता है। सी, तीन विषम संख्याओं का गुणनफल विषम होता है। डी, यदि किसी सम संख्या को दो से भाग दिया जाए तो भागफल सदैव विषम होता है। ई, सभी अभाज्य संख्याएँ विषम हैं। एफ, अभाज्य संख्याओं के कोई Gunankhand नहीं होते।
जी, दो अभाज्य संख्याओं का योग सदैव सम होता है। एच, केवल दो ही एक सम Abhajya Sankhya है। आई, सभी सम संख्याएँ भाज्य संख्याएँ हैं। जे, दो सम संख्याओं का गुणनफल सदैव सम होता है। पृष्ठ सत्तावन। तीन, संख्या तेरह और इकतीस अभाज्य संख्याएँ हैं। इन दोनों संख्याओं में दो अंक एक और तीन हैं। सौ तक की संख्याओं में ऐसे अन्य सभी युग्म ज्ञात कीजिए। चार, बीस से छोटी सभी अभाज्य और भाज्य संख्याएँ अलग-अलग लिखिए। पाँच, एक और दस के बीच में सबसे बड़ी Abhajya Sankhya लिखिए। छह, निम्नलिखित को दो विषम अभाज्य संख्याओं के योग के रूप में व्यक्त कीजिए। ए चवालीस, बी छत्तीस, सी चौबीस, डी अठारह। सात, अभाज्य संख्याओं के ऐसे तीन युग्म लिखिए जिनका अंतर दो हो। टिप्पणी, दो अभाज्य संख्याएँ जिनका अंतर दो हो अभाज्य युग्म यानी ट्विन प्राइम्स कहलाती हैं। आठ, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएँ अभाज्य संख्याएँ हैं? ए तेईस, बी इक्यावन, सी सैंतीस, डी छब्बीस। नौ, सौ से छोटी सात क्रमागत भाज्य संख्याएँ लिखिए जिनके बीच में कोई अभाज्य संख्या नहीं हो। दस, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक को तीन अभाज्य संख्याओं के योग के रूप में व्यक्त कीजिए। ए इक्कीस, बी इकतीस, सी तिरपन, डी इकसठ। ग्यारह, बीस से छोटी अभाज्य संख्याओं के ऐसे पाँच युग्म लिखिए जिनका योग पाँच से विभाज्य यानी डिविजिबल हो। संकेत तीन जमा सात बराबर दस। बारह, निम्न में रिक्त स्थानों को भरिए। ए, वह संख्या जिसके केवल दो Gunankhand हों एक डैश कहलाती है। बी, वह संख्या जिसके दो से अधिक Gunankhand हों एक डैश कहलाती है। सी, एक न तो डैश है और न ही डैश। डी, सबसे छोटी Abhajya Sankhya डैश है। ई, सबसे छोटी Bhajya Sankhya डैश है। एफ, सबसे छोटी Sam Sankhya डैश है। तीन दशमलव चार, संख्याओं की विभाज्यता की जांच। क्या संख्या अड़तीस संख्या दो से विभाज्य है? क्या यह चार से विभाज्य है? क्या यह पाँच से विभाज्य है?
अड़तीस को वास्तविक रूप में इन संख्याओं से भाग देने पर हम प्राप्त करते हैं कि यह दो से विभाज्य है, परंतु चार और पाँच से विभाज्य नहीं है। आइए देखें कि क्या हम कोई प्रतिरूप यानी पैटर्न ज्ञात कर सकते हैं जिससे हम बता सकें कि कोई संख्या दो, तीन, चार, पाँच, छह, आठ, नौ, दस या ग्यारह से विभाज्य है या नहीं। क्या आप सोचते हैं कि ऐसे प्रतिरूप हम आसानी से देख सकते हैं? दस से विभाज्यता। चारू दस के Gunaj ओं दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ इत्यादि को देख रही थी। उसने इन संख्याओं में एक सर्वनिष्ठ यानी कॉमन गुण देखा। क्या आप बता सकते हैं कि वह गुण क्या है? इनमें प्रत्येक के इकाई के स्थान पर अंक शून्य है। पृष्ठ अट्ठावन। उसने इकाई के स्थान शून्य वाली कुछ और संख्याओं के बारे में भी सोचा, जैसे कि सौ, हजार, तीन हजार दो सौ, सात हजार दस। उसने यह भी ज्ञात किया कि ये सभी संख्याएँ दस से विभाज्य हैं। इस प्रकार वह ज्ञात करती है कि यदि किसी संख्या के इकाई के स्थान पर अंक शून्य हो तो वह दस से विभाज्य होती है। क्या आप सौ से विभाज्यता का कोई नियम ज्ञात कर सकते हैं? पाँच से विभाज्यता। मनी ने संख्याओं पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस इत्यादि में एक रोचक प्रतिरूप प्राप्त किया। क्या आप यह प्रतिरूप बता सकते हैं? इन सभी संख्याओं में इकाई के स्थान पर या तो अंक शून्य है या अंक पाँच है। उसने ज्ञात किया कि ये सभी संख्याएँ पाँच से विभाज्य हैं। उसने पाँच से विभाज्य कुछ और संख्याएँ लीं, जैसे कि एक सौ पाँच, दो सौ पंद्रह, छह हजार दो सौ पाँच, तीन हजार पाँच सौ इत्यादि। इन संख्याओं में भी इकाई के स्थान पर शून्य या पाँच ही आते हैं। उसने तेईस, छप्पन और सत्तानवे को पाँच से भाग देने का प्रयत्न किया। क्या वह ऐसा करने में समर्थ हो जाएगा? इसकी जाँच कीजिए। वह देखता है कि यदि किसी संख्या का इकाई का अंक शून्य हो या पाँच हो तो वह संख्या पाँच से विभाज्य होती है।
क्या एक सात पाँच शून्य एक दो पाँच संख्या पाँच से विभाज्य है? दो से विभाज्यता। चारू दो के कुछ गुणजों दस, बारह, चौदह, सोलह इत्यादि और कुछ अन्य गुणजों जैसे दो हज़ार चार सौ दस, चार हज़ार तीन सौ छप्पन, एक हज़ार तीन सौ अट्ठावन, दो हज़ार नौ सौ बहत्तर, पाँच हज़ार नौ सौ चौहत्तर को देखती है। उसे इनमें एक प्रतिरूप दिखाई देता है। क्या आप इस प्रतिरूप को बता सकते हैं? इन संख्याओं के इकाई के स्थान पर शून्य, दो, चार, छह और आठ में से ही कोई अंक आता है। वह इन संख्याओं को दो से भाग देती है और शेष शून्य प्राप्त करती है। वह यह भी ज्ञात करती है कि संख्याएँ दो हज़ार चार सौ सड़सठ और चार हज़ार आठ सौ उनतीस संख्या दो से विभाज्य नहीं है। इन संख्याओं के इकाई के स्थान पर शून्य, दो, चार, छह या आठ में से कोई भी अंक नहीं है। इन प्रेक्षणों से वह यह निष्कर्ष निकालती है कि यदि किसी संख्या के इकाई के स्थान पर शून्य, दो, चार, छह या आठ में से कोई अंक हो तो वह संख्या दो से विभाज्य होती है। तीन से विभाज्यता। क्या संख्या 21, 27, 36, 54 और 219 संख्या तीन से विभाज्य हैं? हाँ, ये हैं। क्या संख्या 25, 37 और 260 संख्या तीन से विभाज्य हैं? नहीं। तीन से विभाज्यता के लिए क्या आप कोई प्रतिरूप इकाई स्थान में देख सकते हैं? हम नहीं देख सकते, क्योंकि इकाई के स्थान पर समान अंक होने पर वह तीन से विभाजित हो भी सकता है और नहीं भी। जैसे संख्या 27 तीन से विभाजित है, पर संख्याएँ सत्रह, सैंतीस तीन से विभाजित नहीं हैं। अब आप 21, 36, 54 और 219 के अंकों को जोड़िए। क्या आप इनमें कोई विशेष बात देखते हैं? दो जमा एक बराबर तीन, तीन जमा छह बराबर नौ, पाँच जमा चार बराबर नौ, दो जमा एक जमा नौ बराबर बारह। ये सभी योग तीन से विभाज्य हैं। पच्चीस, सैंतीस, दो सौ साठ के अंकों को जोड़िए। हमें दो जमा पाँच बराबर सात, तीन जमा सात बराबर दस, दो जमा छह जमा शून्य बराबर आठ प्राप्त होता है। इनमें से कोई भी योग तीन से विभाज्य नहीं है।
पृष्ठ उनसठ। हम कहते हैं कि यदि किसी संख्या के अंकों का योग तीन का एक Gunaj हो तो वह संख्या तीन से विभाज्य होती है। क्या सात हज़ार दो सौ इक्कीस संख्या तीन से विभाज्य है? छह से विभाज्यता। क्या आप कोई ऐसी संख्या बता सकते हैं जो दो और तीन दोनों से विभाज्य है? ऐसी एक संख्या अठारह है। क्या संख्या अठारह दो गुणा तीन के गुणनफल छह से विभाज्य होगी? हाँ, ऐसा ही है। अठारह जैसी कुछ और संख्याएँ ज्ञात कीजिए और जांचिए कि क्या वे छह से भी विभाज्य हैं। क्या आप कोई ऐसी संख्या बता सकते हैं जो दो से विभाज्य हो, परंतु तीन से विभाज्य न हो? अब एक ऐसी संख्या लिखिए जो तीन से विभाज्य हो, परंतु दो से विभाज्य न हो। ऐसी एक संख्या सत्ताईस है। क्या सत्ताईस संख्या छह से विभाज्य है? नहीं। ऐसी कुछ और संख्याएँ ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए। इन प्रेक्षणों से हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि यदि कोई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य हो तो वह संख्या छह से भी विभाज्य होती है। चार से विभाज्यता। क्या आप तीन अंकों की कोई ऐसी संख्या बता सकते हैं जो चार से विभाज्य है? हाँ, ऐसी एक संख्या 212 है। अब कोई चार अंकों की संख्या बताओ जो चार से विभाज्य हो। ऐसी एक संख्या 1936 है। 212 के इकाई और दहाई के स्थानों के अंकों से बनी संख्या को देखिए। यह संख्या 12 है, जो चार से विभाज्य है। 1936 के लिए यह संख्या 36 है। पुनः यह संख्या भी चार से विभाज्य है। इसी प्रक्रिया को संख्या 4612, 3516, 9532 पर करने का प्रयत्न कीजिए। क्या दो सौ छियासी संख्या चार से विभाज्य है? नहीं। क्या छियासी संख्या चार से विभाज्य है? नहीं। अतः हम कहते हैं कि तीन या अधिक अंकों की एक संख्या चार से विभाज्य होती है यदि उसके अंतिम दो अंकों, यानी इकाई और दहाई के स्थान के अंकों से बनी संख्या चार से विभाज्य हो। इस नियम की जाँच दस और उदाहरण लेकर कीजिए। एक या दो अंकों की संख्या की चार से विभाज्यता की जाँच वास्तविक रूप में चार से भाग देकर की जानी चाहिए।
आठ से विभाज्यता। क्या संख्याएँ एक हज़ार, दो हज़ार एक सौ चार और एक हज़ार चार सौ सोलह संख्या आठ से विभाज्य हैं? हाँ, ये आठ से विभाज्य हैं। इन संख्याओं के इकाई, दहाई और सैकड़े के अंकों से बनी संख्याएँ क्रमशः शून्य शून्य शून्य, एक शून्य चार और चार एक छह हैं। ये तीनों संख्याएँ भी आठ से विभाज्य हैं। ऐसी कुछ और संख्याएँ ज्ञात कीजिए जिनके इकाई, दहाई और सैकड़े के स्थानों के अंकों यानी अंतिम तीन अंक से बनी संख्याएँ आठ से विभाज्य हों। उदाहरणार्थ नौ हज़ार दो सौ सोलह, आठ हज़ार दो सौ सोलह, सात हज़ार दो सौ सोलह, दस हज़ार दो सौ सोलह, निन्यानवे लाख पिचानवे हज़ार दो सौ सोलह इत्यादि। इन संख्याओं में आप पाएँगे कि ये संख्याएँ स्वयं भी आठ से विभाज्य हैं। पृष्ठ साठ। हम ज्ञात करते हैं कि चार या उससे अधिक अंकों की कोई संख्या आठ से विभाज्य होती है, यदि अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या आठ से विभाज्य हो। क्या तिहत्तर हज़ार पाँच सौ बारह संख्या आठ से विभाज्य है? एक, दो या तीन अंकों वाली संख्याओं की आठ से विभाज्यता की जाँच वास्तविक रूप से भाग देकर की जा सकती है। नौ से विभाज्यता। नौ के Gunaj नौ, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस, चौवन इत्यादि हैं, अर्थात ये संख्याएँ नौ से विभाज्य हैं। कुछ अन्य संख्याएँ चार हज़ार छह सौ आठ और पाँच हज़ार दो सौ तिरासी भी हैं जो नौ से विभाज्य हैं। क्या आप इन संख्याओं के अंकों के योग में कोई प्रतिरूप देखते हैं? हाँ, एक जमा आठ बराबर नौ, दो जमा सात बराबर नौ, तीन जमा छह बराबर नौ, चार जमा पाँच बराबर नौ, चार जमा छह जमा शून्य जमा आठ बराबर अठारह, पाँच जमा दो जमा आठ जमा तीन बराबर अठारह। इनमें सभी योग नौ से विभाज्य हैं। क्या सात सौ अट्ठावन संख्या नौ से विभाज्य है? नहीं। इस संख्या के अंकों का योग सात जमा पाँच जमा आठ बराबर बीस भी नौ से विभाज्य नहीं है। इन प्रेक्षणों के आधार पर हम कह सकते हैं कि यदि किसी संख्या के अंकों का योग नौ से विभाज्य हो तो वह संख्या भी नौ से विभाज्य होती है।
ग्यारह से विभाज्यता। संख्याओं 308, 1331 और 61809 में से प्रत्येक संख्या 11 से विभाज्य है। हम एक सारणी बनाते हैं और देखते हैं कि क्या इन संख्याओं के अंकों से हमें कोई प्रतिरूप प्राप्त होता है। सारणी। स्तंभ एक संख्या, स्तंभ दो दाएँ से विषम स्थानों के अंकों का योग, स्तंभ तीन दाएँ से सम स्थानों के अंकों का योग, स्तंभ चार अंतर। तीन सौ आठ, आठ जमा तीन बराबर ग्यारह, शून्य, ग्यारह घटा शून्य बराबर ग्यारह, एक हजार तीन सौ इकतीस, एक जमा तीन बराबर चार, तीन जमा एक बराबर चार, चार घटा चार बराबर शून्य, इकसठ हजार आठ सौ नौ, नौ जमा आठ जमा छह बराबर तेईस, शून्य जमा एक बराबर एक, तेईस घटा एक बराबर बाईस। हम देखते हैं कि प्रत्येक स्थिति में अंतर या तो शून्य है या ग्यारह से विभाज्य है। साथ ही ये सभी संख्याएँ ग्यारह से विभाज्य हैं। संख्या पाँच हजार इक्यासी के लिए ऐसे अंकों का अंतर आठ जमा पाँच घटा एक जमा शून्य बराबर बारह है, जो ग्यारह से विभाज्य नहीं है। संख्या पाँच हजार इक्यासी भी ग्यारह से विभाज्य नहीं है। इसकी जाँच ग्यारह से पाँच हजार इक्यासी को भाग देकर की जा सकती है। इस प्रकार किसी संख्या की ग्यारह से विभाज्यता की जाँच के लिए दाएँ से विषम स्थानों के अंकों का योग और सम स्थानों के अंकों के योग का अंतर ज्ञात किया जाए। यदि यह अंतर शून्य है या ग्यारह से विभाज्य है तो वह संख्या ग्यारह से विभाज्य होती है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छह की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.